अस्सलाम वालेकुम गाइस। अच्छा गाइस, आज हम अपनी टॉपिक आज हम अपनी वीडियो में टॉपिक करने जा रहे हैं वो exercise 1.2 का क्वेश्चन नंबर फोर है। तो क्वेश्चन नंबर फोर में उन्होंने हमसे पूछा हुआ है कि सिंप्लीफाई the following. आपने इन्होंने कहा हुआ है कि जो आपको क्वेश्चन दिए जाएंगे उनको सिंप्लीफाई करना है। तो इन, हमें फोर पार्ट्स दिए हुए हैं, हमने फर्स्ट पार्ट हम करके देखते हैं। फर्स्ट पार्ट में उन्होंने हमें क्या दिया हुआ है, आयोटा की पावर नाइन। तो आपको पता है कि हमारे पास तो आयोटा की पावर टू की जो वैल्यू वो माइनस वन होती है। अब आप सोच रहे होंगे कि आयोटा की पावर नाइन की वैल्यू क्या होगी। हमारे पास तो ये देखिए ना, आयोटा स्क्वायर की वैल्यू है बस माइनस वन, यहाँ आयोटा की है, यहाँ आयोटा स्क्वायर की है। तो यहाँ तो हमारे पास आयोटा की पावर नाइन आ रही है, तो अब हम क्या करेंगे? तो आपने घबराना नहीं है, बहुत ही इजी है। आपने क्या करना है कि जब भी हमारे पास ये ऑड में आएगी ऊपर पावर, आपने सबसे पहले इसको इवन में लेके आना है, ठीक है। इवन क्योंकि टू के टेबल में आता है और हमारे पास इसकी वैल्यू जो है आयोटा स्क्वायर की है, तो हमारे पास अगर ऑड ऑड से हम इवन में बना लेंगे तो हमारे लिए क्वेश्चन करना इजी हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, आयोटा की नाइन पावर को हम क्या करेंगे, इसको दो पार्ट्स में सेपरेट कर लेंगे, आयोटा की एट और आयोटा सेपरेट। ये नाइन बन गया ना, एट और वन नाइन, लेकिन हमने इसको सेपरेट क्यों किया, सॉल्व करने के लिए, ठीक है। अब हमने क्या किया, आयोटा की नाइन को आयोटा की एट डॉट लगा के आयोटा, जस्ट इसके ऊपर आप वन भी लगा सकते हैं और ना भी लगाएं तो कोई इशू नहीं है। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या है, आपने क्या करना है, जैसे कि हमारे पास आयोटा स्क्वायर की वैल्यू है तो आप क्या करेंगे, आयोटा स्क्वायर लगा के बाहर फोर लगा लेंगे। टू फोर टाइम एट होता है ना, तो एट बन गया, डॉट लगा के आयोटा लगा देना एज it is. अब आयोटा स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन होती है ना, आयोटा स्क्वायर की जगह हमने क्या लगा लिया, माइनस वन, इंटू लगा के ऊपर four as it is, dot लगा के, डॉट का मतलब होता है मल्टीप्लाई करना, डॉट लगा के आयोटा एज it is नीचे आ जाएगा। अब हमारे नेक्स्ट में क्या करना है, हमने माइनस वन को फोर टाइम मल्टीप्लाई करके देखना है क्या आता है। तो आपको एक बात याद हमेशा रखनी चाहिए कि जब भी हमारे पास ऊपर वैल्यू जो पावर होती है, वैल्यू के ऊपर पावर होती है, वो अगर इवन हो तो नीचे माइनस भी हो तो वो प्लस हो जाता है, लेकिन अगर ऊपर पावर जो है वो ऑड हो तो माइनस माइनस ही रहता है, ठीक है। ये जैसे कि मैंने आपको अभी अभी कहा है, अगर ऑड हो वो माइनस ही रहेगा, लेकिन अगर इवन हो जाए तो वो प्लस में बन जाएगी, ठीक है। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ हमारे पास माइनस वन है, ऊपर पावर क्या फोर है, फोर इवन होती है, ठीक है। तो माइनस वन को फोर टाइम मल्टीप्लाई करके देखा तो हमारे पास क्या आ गया, वन आ गया, और आयोटा एज it is नीचे आ गया। अब वन को आयोटा के साथ मल्टीप्लाई करें तो आयोटा आ जाएगा। ये हमारा क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट हुआ। अब हम क्वेश्चन नंबर फोर के सेकंड पार्ट की तरफ आते हैं। सेकंड पार्ट में उन्होंने हमें क्या दिया हुआ है, सेकंड पार्ट में उन्होंने आयोटा की पावर फोर्टीन दी हुई है। तो जैसे कि आप यहाँ खुश हो रहे होंगे कि यहाँ तो हमारे पास पावर जो है वो इवन में आ गई है, अब तो क्वेश्चन बहुत ही ईजी हो गया है। तो बिल्कुल दुरुस्त सोच रहे हैं आप, क्वेश्चन बहुत ईजी है ये। आयोटा की पावर 14 है तो हमने इसको टू आयोटा की पावर टू करके बाहर सेवन कर लिया, क्योंकि टू सेवन टाइम फोर्टीन ही होता है। अब हमने आयोटा स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन, ये मैंने इधर लिखी हुई है कि आपने आयोटा किसके इक्वल होता है, अंडर रूट माइनस वन के इक्वल होता है ना। इस तरह हमने अंडर रूट ऊपर से कैंसिल करने के लिए क्या किया, दोनों तरफ स्क्वायर ले लिया। तो iota square is equal under root के ऊपर स्क्वायर लिया तो स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल हो गया, iota square is equal to minus one बचा। इस तरह हमारी आयोटा स्क्वायर की वैल्यू निकली थी जो हम इन क्वेश्चंस में पुट करते हैं। तो क्या करेंगे, आयोटा स्क्वायर की जगह क्या लिख देंगे, माइनस वन, ऊपर पावर क्या है सेवन। तो मैंने आगे आपको एक कॉन्सेप्ट दिया है कि अगर ऊपर पावर ऑड होगी तो ये माइनस एज it is नीचे आ जाएगा, लेकिन अगर इवन होगी तो ये माइनस प्लस में चेंज हो जाएगा। तो ये जैसे कि ऊपर ऑड है तो ये माइनस एज it is नीचे आ जाएगा। तो हमने क्या लिख लिया, माइनस वन। अच्छा बच्चे, अब हम अपने क्वेश्चन नंबर फोर के थर्ड पार्ट की तरफ आते हैं। थर्ड पार्ट में उन्होंने हमें क्या दिया हुआ है, माइनस आयोटा इंटू के बाहर क्या है, ऊपर पावर क्या है नाइनटीन, ठीक है। ये हमारे पास पावर क्या आ गई है, ऑड आ गई है और साथ माइनस भी आ गया है। ये क्वेश्चन आपके लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट हो रहा होगा क्योंकि आपने अभी माइनस का कॉन्सेप्ट नहीं समझा, हम माइनस के साथ इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो हम क्या करेंगे, हम माइनस को तो सॉल्व साथ कर नहीं सकते, हम इंटू के बाहर माइनस को निकाल देंगे और आयोटा 19 एज it is लिख देंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप में हमने क्या करना है, मैंने आपको बताया था जब भी हमारे पास ऑड में आएगी ऊपर पावर, हमने उसको पहले क्या करना है, इवन में लेके आना है। तो हम क्या करेंगे, आयोटा की 18 सेपरेट कर लेंगे और आयोटा की 1 को सेपरेट कर लेंगे। 18 प्लस वन नाइनटीन हो जाता ना जो हमारे पास ऊपर था, इसलिए हमने इसको सेपरेट कर लिया ताकि हम अच्छे से सॉल्व कर सकें। तो ये जो माइनस हम बाहर लिख रहे हैं वो हम एज it is minus बाहर ही लिखेंगे ताकि हमारा क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाए। तो अब हम क्या करेंगे, आयोटा की टू लिखेंगे और टू को किससे मल्टीप्लाई करें तो एटीन आ जाता है, नाइन से करें ना तो हम नाइन बाहर लिखेंगे, डॉट लगा के आयोटा एज it is आ जाएगा। अब हमारे पास आयोटा स्क्वायर की वैल्यू थी, मैंने आपको बताया था माइनस वन होती है, तो आयोटा स्क्वायर की जगह हमने क्या लिख लिया, माइनस वन लिख लिया, ऊपर पावर क्या है नाइन, डॉट लगा के आयोटा एज it is आ गया। अब माइनस भी एज it is नीचे आ गया। तो अब मैंने आपको आगे कहा था अगर पावर ऑड हो तो अंदर माइनस हो वैल्यू के तो वो माइनस माइनस ही रहता है, लेकिन अगर पावर इवन हो तो वो माइनस प्लस में चेंज होता है, लेकिन यहाँ क्या है ऑड है, तो क्या होगा minus one as it is नीचे आ जाएगा, माइनस वन चेंज नहीं होगा। डॉट लगा के आयोटा एज it is आ गया, माइनस एज it is नीचे लिख लिया इंटू, अब माइनस वन को आयोटा से मल्टीप्लाई करें तो माइनस आयोटा आ गया। इस तरह हमने जब माइनस माइनस किया तो प्लस हो गया और आयोटा हमारा आंसर आ गया। तो अब हम क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ आते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में उन्होंने हमें क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर फोर में उन्होंने माइनस वन और ऊपर पावर क्या दी हुई है? Minus twenty one over two. ठीक है, ये क्वेश्चन इन तीनों से बहुत डिफरेंट है। इसमें माइनस की वैल्यू भी है और पावर जो है वो ओवर की फॉर्म में है और साथ माइनस भी है। ये आपके लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा लेकिन है बहुत ईजी है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। आ, हमने आ, सबसे पहले क्या किया है, हमने माइनस वन की जगह आयोटा स्क्वायर पुट किया है। आप जानते हैं कि आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है, तो इस तरह माइनस वन की वैल्यू भी आयोटा स्क्वायर होगी। तो आपने क्या करना, माइनस वन की जगह क्या फिल कर दिया, आयोटा स्क्वायर। तो अब इंटू के बाहर क्या है हमारे पास, minus twenty one over two. अब हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या है कि हमने टू को टू से कैंसिल कर दिया, ये टू टू से कैंसिल हो गया, बाकी हमारे पास क्या बचा, iota into minus twenty one. तो अब आप सोच रहे हैं कि अब हम ये ऊपर माइनस है इसको कैसे सॉल्व करें। तो आपने क्या करना है, आपने आयोटा को माइनस ट्वेंटी वन को दो हिस्सों में तकसीम कर, कर देना है, सेपरेट कर देना है। क्या करेंगे, आयोटा एज it is लिख के minus twenty two plus one, तो इसको प्लस माइनस माइनस तो ट्वेंटी टू में माइनस वन करें तो माइनस ट्वेंटी वन आ गया ना, लेकिन हमने इसको सेपरेट सॉल्व करने के लिए किया है तो minus twenty two plus one लिख लेते हैं। उसी तरह अब हम क्या करेंगे, अब हम इनको सेपरेट कर लेंगे। आयोटा माइनस ट्वेंटी टू, ये क्या है, माइनस ट्वेंटी टू डॉट लगा कर आयोटा की पावर है, ये ऊपर जो वन था ये वन हमने सेपरेट कर लिया। इसी तरह अब हम क्या करेंगे, माइनस ट्वेंटी टू था, मैंने आपको आपको जैसे कि पता होगा कि जब भी हमारे पास पावर माइनस में होती है उसको अगर ओवर की फॉर्म में नीचे लेके आए तो वो प्लस में हो जाती है। तो हम माइनस ट्वेंटी टू को नीचे ले आए, one over under root over के नीचे ले आए, लाइन के नीचे ले आए, तो ये माइनस वाली किस में चेंज हो गई, प्लस में। तो क्या बन गया, वन ओवर आयोटा की पावर ट्वेंटी टू डॉट लगा के आयोटा लगेगा। अब जैसे कि हमारे पास क्या बन गया, वन ओवर आयोटा की पावर ट्वेंटी टू डॉट आयोटा हो गया। अब हम क्या करेंगे, वन ओवर आयोटा का स्क्वायर बना लेंगे, तो टू को किससे मल्टीप्लाई करें तो ट्वेंटी टू आता है, इलेवन से करें ना, तो टू को इलेवन से हमने मल्टीप्लाई कर लिया, इंटू के बाहर इलेवन रख लिया, डॉट लगा के आयोटा एज it is लिखेंगे। अब वन ओवर आयोटा की जगह हमने क्या पुट करना है, हमने आयोटा स्क्वायर की वैल्यू पुट कर देनी है। तो वो वैल्यू क्या है, माइनस वन। हमने आयोटा स्क्वायर की जगह क्या पुट कर दिया, माइनस वन। इंटू के बाहर क्या है, ऊपर पावर में इलेवन है, डॉट लगा के आयोटा एज it is आ जाएगा। अब हम क्या करेंगे, वन को एज it is लिख के, मैंने आपको कहा था कि अगर ऑड है तो ऑड माइनस चेंज नहीं होता, लेकिन अगर इवन होगा तो माइनस प्लस में चेंज हो जाएगा। अब हमने माइनस वन को इलेवन टाइम लिख के मल्टीप्लाई करना है तो क्या आ जाएगा, माइनस वन, और आयोटा नीचे एज it is उतर जाएगा। अब जैसे कि आप जानते हैं कि ओवर के नीचे वन हो तो वो लिखें या ना लिखे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये माइनस ऊपर चला गया तो माइनस वन ने आयोटा के साथ मल्टीप्लाई किया तो क्या आ गया, माइनस आयोटा। ओके क्लास, आज का लेक्चर हमारा यहीं ख़त्म होता है। अल्लाह हाफिज़।